नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। देखिए दोस्तों, ये खंड शिक्षा अधिकारी का टेस्ट सीरीज है, सत्रहवां टेस्ट सीरीज है और हर सीरीज में आप लोग को दस प्रश्न मिल रहे हैं। लेकिन आगे चल के हो सकता है कि प्रश्नों जो टेस्ट सीरीज है उसमें प्रश्नों की संख्या ज़्यादा होगी और उसकी कठिनाई स्तर में भी वृद्धि होगी। अभी सीरीज शुरुआती चरण में है, इसलिए थोड़े सरल प्रश्न हम आपसे लोगों से पूछ रहे हैं ताकि आप अच्छे से कर सकें, आपका बेस मजबूत हो सके। तो खंड शिक्षा अधिकारी का रामबाण टेस्ट सीरीज का सत्रहवां भाग है और यह कुल छब्बीस सौ सारगर्भित प्रश्नों की श्रृंखला है जो एक पीडीएफ के पीडीएफ है और इसकी टेस्ट सीरीज के माध्यम से आप लोग को दिया जा रहा है। टेलीग्राम चैनल का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां जुड़ सकते हैं। वहां पर सभी सामग्री, सभी पीडीएफ आप लोग को वहां पर उपलब्ध हो सकते हैं। आइए सीधे प्रश्नों पर आते हैं। देखिए दोस्तों, एक बात और बता दें, यह जो भी सीरीज आप लोग को मिल रही है यह हर परीक्षा की दृष्टि से रामबाण है। ऐसा नहीं केवल खंड शिक्षा अधिकारी के लिए ही है, बल्कि हर परीक्षा की दृष्टि से आप लोगों के लिए बहुत ही सहायक सिद्ध होगी। आइए सीधे प्रश्नों पे आते हैं। प्रश्न नंबर एक देखिएगा, प्रश्न नंबर इक्यासी देखिएगा, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? विकल्प में है सिंधु, सरस्वती, पुरुषणी और सूत्रदी। तो ऋग्वेद में जो सबसे पवित्र नदी कहा गया है वह सरस्वती नदी को कहा गया है। सरस्वती नदी को सबसे पवित्र नदी कहा गया है। प्रश्न नंबर इक्यासी का विकल्प बी सही है। प्रश्न नंबर बयासी देखिएगा, वैदिक कालीन समाज की आधारभूत इकाई थी। तो विकल्प है कुल या कुटुंब या फिर ग्राम या फिर बीस या फिर जन। तो वैदिक समाज की जो आधारभूत इकाई थी वह कुल या कुटुंब थी, कुल या कुटुंब थी। मतलब प्रश्न नंबर बयासी का विकल्प ए सही है। आइए सीधे प्रश्नों पे आते हैं। प्रश्न नंबर तिरासी देखिएगा, ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति में दो सौ पचास सूक्तों की रचना की गई थी। विकल्प है इंद्र, अग्नि, वरुण या सूर्य। इंद्र, अग्नि, वरुण या सूर्य। तो इंद्र के इंद्र के सम्मान में दो सौ पचास सूक्तों की रचना की गई है, जबकि अग्नि के सम्मान में दो सौ सूक्तों की रचना की गई है। तो इंद्र के लिए ऋग्वेद में दो सौ पचास सूक्तों की रचना की गई है, तो विकल्प ए सही होगा, इंद्र। प्रश्न नंबर चौरासी देखिएगा, किस वेद में सभा को नरिष्ठ अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अलुंघनी कहा गया है? किस वेद में सभा को नरिष्ठ अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अलुंघनी कहा गया है? तो किस वेद में कहा गया है? विकल्प है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या अथर्ववेद। तो किस वेद में कहा गया है? तो सभा को नरिष्ठ कहा गया है, अथर्ववेद में कहा गया है, अथर्ववेद में कहा गया है। मतलब प्रश्न नंबर चौरासी का विकल्प डी सही है। प्रश्न नंबर पचासी पे आइएगा, किस रचना में नारी को सुरा और पासे के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? किस रचना में नारी को सुरा और पासे के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? विकल्प है मैत्रायणी संहिता, जावाल उपनिषद, शतपथ ब्राह्मण या छांदोग्य उपनिषद। तो मैत्रायणी संहिता में कहा गया है कि स्त्री जो है वह सुरा और पासे के समान निंदनीय है, ऐसा कहा गया है। पासा मतलब जुआ से अर्थ है इसका।
प्रश्न नंबर छियासी देखिएगा, उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? विकल्प है प्रजापति, इंद्र, विष्णु या रुद्र। तो उत्तर वैदिक काल में प्रजापति को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था, प्रजापति को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था। प्रश्न नंबर सत्तासी देखिएगा, सूची वन को सूची टू से सम्मिलित करना है। राजसूय यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ, वाजपेयी यज्ञ या अग्निष्टोम या अग्निष्टोम यज्ञ, मतलब ये कौन कौन से यज्ञ होते थे, इसे सम्मिलित करना है। तो यहाँ देखिए, जो राजसूय यज्ञ होता था, जो राजसूय यज्ञ होता था वो राजा के सिंहासनारोहण से संबंधित था। राजा सब सिंहासन पर बैठता था तब यह यज्ञ किया जाता था, जिसे राजसूय यज्ञ कहते हैं। अश्वमेध यज्ञ जो, जो था वह राजनैतिक शक्ति को बढ़ाने हेतु किया जाने वाला यज्ञ था। वाजपेय यज्ञ जो था वह सौर प्रदर्शन व प्रजा के मनोरंजनार्थ किया जाने वाला यज्ञ था। और अग्निष्टोम यज्ञ में अग्नि में पशु की बलि दी जाती थी, मतलब देवताओं को प्रसन्न करने हेतु अग्नि, अग्नि में पशु बलि दी जाती थी। जाने वाला सोमरस को पान किया जाने वाला यज्ञ था। अग्निष्टोम यज्ञ में क्या होता था, देवताओं को प्रसन्न करने के लिए अग्नि में पशु बलि, पशु की बलि दी जाती थी और सोमरस का पान किया जाता था। तो इस तरह से आप लोग सुमेलित कर सकते हैं। प्रश्न नंबर अट्ठासी देखिएगा, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। मतलब ये नदियों के नाम है, प्राचीन नदियों के नाम है और इन नदियों का आधुनिक नाम क्या है, इस तरह से आप लोग को सुमेलित करना है। तो देखिए ये पुरुषड़ी नदी को, पुरुषड़ी नदी को, पुरुषड़ी नदी का आधुनिक नाम जो है रावी नदी है। सूत्रदी नदी का जो आधुनिक नाम है सतलज है। अश्किनी का जो आधुनिक नाम है वो चिनाब है। और विपाशा का जो आधुनिक नाम है वो ब्यास नदी है। प्रश्न नंबर नवासी देखिएगा, संस्कारों की कुल संख्या कितनी है, मतलब कुल कितने तरह के संस्कार होते हैं। संस्कारों की जो कुल संख्या है कितनी है, चौदह, पंद्रह, सोलह या अठारह। तो संस्कारों की जो कुल संख्या है वह सोलह है, सोलह है, मतलब विकल्प सी इसमें सही है। प्रश्न नंबर नब्बे देखिएगा, सूची वन को सूची टू से सुमिलित करना है। ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, आर्ष विवाह या प्रजापति विवाह। तो इन या विवाह जो होते थे किस तरह के होते थे, इस तरह से सुमिलित करना है सूची वन को सूची टू से। देखिए, ब्रह्म विवाह वह होता था जब समान वर्ण या समान जाति में जब विवाह होता था उसे ब्रह्म विवाह कहते हैं। समान वर्ण या जाति का विवाह जो होता था उसे ब्रह्म विवाह कहा जाता था। दैव विवाह कहा जाता था पुरोहित का पारिश्रमिक में मिले कन्या के साथ विवाह। मतलब जब कोई पुरोहित किसी घर में पूजा कर, करता था तो उसे पारिश्रमिक के रूप में उसे अपनी कन्या लोग दे देते थे, मतलब शादी विवाह कर देते थे, उसे दैव विवाह कहते हैं। आर्ष विवाह में क्या होता था, जो कन्या का पिता होता था वो वर को एक जोड़ी गाय और बैल चुकाकर विवाह होता था, मतलब कन्या मूल्य के रूप में एक जोड़ी गाय व बैल चुकाकर किया गया विवाह जो होता था वो आर्ष विवाह के अंतर्गत आता था। प्रजापत्य विवाह में बिना दहेज का विवाह होता था। तो कुल मिलाकर इस तरह से आप लोग सुमिलित कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुल दस प्रश्न थे और दो दस प्रश्न जो थे बहुत ही महत्वपूर्ण थे, इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल से जुड़ जाइएगा। धन्यवाद आप लोग को।